हलो बच्चो कैसे हैं आप सभी लोग तो बच्चो करते हैं अपना नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट देखिए प्रीविस क्लास के अंदर मैंने आपको बताया था कि कुलम्स लोगा काम हमारा हो गया है खतम अब हम क्या करेंगे कि अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे और प्रीविस टॉपिक के ओपर एक दो प्रॉबलम एक दो प्रॉबलम डेली बेसिस पर हम आपको बताते रहेंगे ठीक है तो अब हम यहां से नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे बिटा कुलम्स लोग हमारा electric field हम जानेंगे कि electric field होता क्या है इसकी definitions वगेरा जानेंगे इसका physical significance जानेंगे इसका physical significance क्या है ठीक है यह सारी बाते हम यहाँ discuss करेंगे तो सबसे पहला काम आप लोगों का यह है कि आप अपनी copy में heading लिखिए electric field हमारे पास में जो topic है बिटा उसका नाम है electric field आईए जानते हैं कि electric field होता क्या है देखो भाईया एक छोटा से example मैं आप लोगों को देता हूँ पहले तो काफी कुछ नाम से ही clear हो गया electric माने charge field माने charge के चारो तरफ का space तो electric field का collectively meaning बन गया है electric field का collectively meaning बिटा बन गया है the space surrounding the charge called electric field किसी भी charge के जो चारो तरफ का space होता है उसे ही कोई हम electric field बोलते है अब देखो होता क्या है जैसे जितने भी countries है सबकी अपनी boundaries है इडिया की boundary है पाकिस्तान, नेपाल, बुटान, सिरलंका, चाइना जो भी है जितने भी countries है सबकी अपनी boundaries होती है जहां तक उनके rules and regulations काम करते है बिल्कुल वैसे ही आप ये समझेए कि अगर यहां कोई एक charge रखा हुआ है plus q यहां अगर कोई charge रखा हुआ है plus q तो ये plus q charge क्या करेगा कि अपने चारो तरफ एक space बना लेगा ये ऐसे इसने अपने चारो तरफ एक space बना लिया ये space ऐसा है कि जहां तक ये किसी दूसरे charge के उपर force अपलाई कर सकता है आप ये समझेए कि अगर कोई दूसरा charge इस space के बाहर रखा है तो ये plus q इस plus small q के उपर force नहीं लगाएगा q नहीं लगाएगा क्योंकि ये small q इस capital q के electric field से बाहर रखा है पचो अगर कोई charge इसके electric field में होगा इसकी range में होगा तभी वो ये दूसरे charge के उपर force अपलाई करेगा otherwise force अपलाई नहीं करेगा अगर मैं ये कहूँ कि भई मैंने एक charge यहां रख दिया है इस charge की value है plus q तो आप कहेंगे कि भई definitely ये इसके उपर force लगाएगा क्योंकि ये इसके उपर force इसले लगाएगा क्योंकि ये इसके electric field में रखा हुआ है ये बिल्कुल वैसे ही हुए कि जो इंडिया है ना इंडिया के rules शीरलंगा में काम नहीं करते है या इंडिया की जो rules है वो नेपाल के अंदर काम नहीं करते है इंडिया के rules इंडिया के अंदर पूरे इंडिया के अंदर कहीं भी काम करेंगे बासमझ में आ रही है यानि चार्ज अगर इसके फील्ड में रखा है तो इसके उपर ये फोर्स अपलाई करेगा और अगर चार्ज इसके फील्ड में नहीं रखा है तो इसके उपर फोर्स बिल्कुल भी अपलाई नहीं करेगा तो बेटकुल मिलाकर collectively हमारे सामने जो definition बनी है वो ये बनी है कि चार्ज के चारो तरफ का area, चार्ज के चारो तरफ का space जहां तक वो किसी दूसरे चार्ज के ऊपर force apply कर सकता है चार्ज के चारो तरफ का area या चार्ज के चारो तरफ का space जहां तक वो किसी दूसरे चार्ज के ऊपर force apply कर सकता है उसे हम लोग नाम देंगे electric field वो हमारा electric field कहलाएगा यानि आप ये समझे कि यहां अगर एक plus q charge रखा हुआ है तो ये plus q charge अपने चारो तरफ ये space बनाएगा बस आप ये समझ लीजिए कि बिटा इसी space को आप electric field का नाम देने वाले हो ये ही आपका electric field कहलाएगा चार्ज के चारो तरफ का area ही आपका electric field कहलाएगा उमीद करता हूँ कि बात समझ में आई होगी किसी को कोई परिशानी यहां तक नहीं होगी चार्ज के चारो तरफ का area जहां तक उसके rules काम करेंगे जहां तक वो किसी दूसरे के ओपर force apply करेगा उसी area को हम नाम देंगे electric field वो ही area हमारा electric field बेटा कहलाता है ठीक है? उमीद है कि आप लोग समझे होंगे अब आप देखिए इसके बाद जो next point हमारे पास में आता है उसे हम लोग बोलते हैं intensity of electric field हमने ये तो कह दिया कि चार्ज के जो चारो तरफ का space है उसी को हम electric field का नाम देंगे लेकिन ये electric field अब कितना strong है और कितना weak है इस बात को पता लगाने के लिए हम एक term का use करते हैं जिसे हम नाम देते हैं intensity of electric field Electric field कितना strong है या electric field कितना weak है इस बात का पता लगाने के लिए हम एक term का use करते हैं बिटा और इस term को हम नाम देते हैं Intensity of electric field आईए देखते हैं कि Intensity of electric field हम किस तरीके से निकालेंगे बहुत ध्यान से हर एक बात को आप लोगों को समझना है Intensity of electric field हम किस तरीके से निकालेंगे देखो बिटा Topic का नाम है हमारे पास में Intensity of electric field Intensity of electric field ठीक है Intensity of electric field Very easy कोई बहुत मुश्किल काम बिल्कुल नहीं है देखो बिटा यहां रखा हुआ है हमारे पास में Plus Q charge और यह Plus Q charge के चारो तरफ बन गया है Electric field बन गया है electric field अगर मैंने यहां पर एक Testing charge रखा हुआ है Q naught Q के नीचे यह जीरो सी लगा दी है ना इसे हम लोग बोलते हैं Testing charge Testing charge और Testing charge की खास बात यह होती है कि इसकी value बहुत छोटी होती है Very small इसकी value बहुत छोटी होती है Testing charge की value बहुत छोटी होगी यह इसका मतलब है अब आप यह देखो यह जो black वाला space मैंने बनाया है यह इसका electric field है तमझमारी बात यानि इस electric field का राजा यह है और यह राजा अब इसके उपर force apply करेगा यह plus Q इस plus को repel करेगा इस तरफ force लगाया capital F बताईए लगाया या नहीं लगाया तो यहाँ पर इसकी वज़ा से यहाँ पर इसकी वज़ा से यहाँ पर कितना electric field है यह हमें calculate करना है इस राजा की वज़ा से यानि इस राजा के इस point पर कितने rule काम करते है देखो यह राजा है यह नजदीक वाला point है राजा के नजदीक वाले point पर rule ज़ादा काम करेंगे यानि यहाँ electric field ज़ादा होगा और जैसे जैसे आप राजा से दूर जाते जाएंगे वैसे वैसे राजा से distance बढ़ती जाएगी यानि रूल कम काम करते जाएगे यानि electric field की value घटती जाएगी electric field intensity of electric field की value कम होती जाएगी हमें यह देखना है कि इसकी वज़ा से यहाँ पर कितनी intensity of electric field होगी सबसे पहले तो आप यह समझे बिटा electric field को हम capital E से denote करते है capital E से हम इसे denote करते है यह एक vector quantity है कैसी quantity है vector quantity है ध्यान से यह एक vector quantity है और इसे निकालने का तरीका है limit q naught is tends to zero देखो इसका खोई खास परवाव नहीं है बहुत सारे बच्चे ऐसे है जो confuse हो जाते है इसकी वज़ा से और इसे समझ नहीं पाते बहुत आसान है इसका मतलब सिर्फ इतने से है कि q naught की value बहुत छोटी है limit q naught is tends to zero इसका मतलब सिर्फ इस बात से है कि q naught की value बहुत छोटी है q naught small है कितना force काम कर रहा है f और किस पर काम कर रहा है q naught पर force को q naught से divide कर देंगे तो यह आपका electric field निकल जाएगा अगर आप force को charge से divide कर देंगे तो आप लोगों का electric field निकल जाएगा यानि इसकी वज़ा से यहाँ कितना electric field है बहुत आसान है निकालना इसकी वज़ा से यहां कितना electric field है बहुत आसाने निकालना कैसे निकालोगे यह देखो कि इसकी वज़ा से यहां कितना force काम कर रहा है F इस F को तो रखा उपर इस पर force काम कर रहा है जो इसकी प्रजा है उसे आपको रखना है नीचे यानि charge को रखना है नीचे q0 का मतलब होता है testing charge और testing charge जिसकी value होती है बहुत छोटी जैसे ही force को charge से divide करोगे electric field निकल जाएगा electric field एक vector quantity है और यह जो यह limit q0 is tends to zero हमने लगाया है ना बेटा इसका मतलब सिर्फ इस बात से है कि q0 की value बहुत ही small है तो दो बाते हम अभी तक हमने आपको बेटा यहां बताई है एक बात यह है ध्यान से हमारी बात सुनिएगा दो बाते हमने अभी तक आपको बताई है एक बात यह है कि charge के जो चारो तरफ का space होता है उसे हम लोग नाम देते हैं electric field समझनारी बात चार्ज के जो चारो तरफ का स्पेस है आप ये समझ लोगी चार्ज बिलकुल ऐसे काम कर रहा है जैसे नियू दैली काम करती है और नियू दैली के जो चारो तरफ का स्पेस है वो पूरा इंडिया हमारा कहलाता है ठीक है तो चार्ज के चारो तरफ का जो space है जहां तक चार्ज 4 सेप्लाई कर सकता है वो आपका electric field कहलाएगा भई 4 example मैं इस classroom के बाहर अपना हुकम नहीं चला सकता हूँ यह समझे लो 4 example मैं अपनी बात किसी को यहां इस classroom के बाहर नहीं कह सकता हूँ तो वो मेरा field नहीं है, मेरा field सिर्फ ये classroom है, मैं अगर यहाँ classroom में किसी को कुछ कहूंगा तो वो उस बात को मानेगा, तो ये जो पूरा classroom है, ये मेरा electric field कहलाएगा, ये ये मेरा field कहलाएगा, बिल्कुल ऐसे ही, charge के जो चारो तरफ का space है, वो उसका electric field कहलाएगा, intensity of electric field निकालने का तरीका क्या है, इसने इसके उपर कितना force लगाया, f और नीचे charge से divide किया, ये निकल गया हमारा intensity of electric field, q0 को हम बोलते हैं, testing charge, इसका मतलब भी इसी चीज़ से है, q0 की value बहुत छोटी है, electric field एक vector quantity है, बात समझ में आई बिटा आप लोगों को, तो सब से पहले आप एक काम करेंगे, आप अपनी copy में heading लिखेंगे, electric field, electric field, सब से पहला काम आपका ये है, कि आप अपनी copy में heading लिखेंगे, electric field, electric field, LED, कि लिखेंगे, the space, surrounding the, the space, surrounding the, any charge, the space, surrounding the any charge, the space surrounding the any charge called electric field. The space surrounding the any charge called electric field. Charge के चारो तरफ का एरिया जहां तक वो force apply करेगा, वो हमारा कहलाएगा electric field. ये छोट असा डाइग्राम आप इसके अंदर बना दीजिए बिटा. जल्दी से बना ये फटाफट. ये छोट असा डाइग्राम आप इसके अंदर बना दीजिए, ये ही electric field को शो करेगा. कि वही चार्ज के जो चारो तरफ का space है, ये पूरा space, ये पूरा space, ये पूरा space हमारा electric field कहलाएगा वेटा. ये पूरा space हमारा electric field कहलाएगा. उमीद है कि आप लोग समझ रहे होंगे हैं. उसके बाद जो दूसरी heading हमारी आती है बिटा, इसका नाम है intensity of electric field. intensity of electric field. intensity of electric field. intensity of electric field का मतलब क्या है? जैसे चार्ज यहां रखा है. अब ये चार्ज के जो चारो तरफ का space है, ये हमारा electric field है. हम जानना चाहते हैं कि चार्ज की वज़ा से यहां कितनी intensity होगी. चार्ज की वज़ा से यहां कितनी electric field होगा यहां कितना होगा यहां कितना होगा उसे हम लोग नाम देते हैं intensity of electric field लिखिए आप लोग अपनी copy के अंदर the strength of electric field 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 is known as the strength of electric field is known as intensity of electric field the strength of electric field is known as intensity of electric field the strength of electric field is known as intensity of electric field intensity of electric field ठीक है बटा यानि electric field की जो strength रहेगी उसे हम नाम देंगे intensity of electric field अब आप एक काम करिए ये वाला diagram आप इसके अंदर बनाईए कि मेरे पास में यहाँ एक charge है बटा इस charge का नाम है plus capital Q यहाँ एक charge है Q naught ये plus capital Q इस Q naught को repel करेगा इस तरफ यानि इसने इस पर कितना force अप्लाई किया capital F इस capital F को इसके charge से divide कर देना है force को charge से divide करोगे तो निकल जाएगी electric field intensity of electric field जिसे हम denote करेंगे capital E से vector quantity है अब मैं इसके बारे में आप लोगों को बताऊंगा लेकिन पहले आप इस नोट डाउन करिए अपनी copy में जल्दी से जल्दी से note down करिए बढ़ते हैं फिर हम लोग आगे ठीक है उमीद करते हैं कि आप लोगों ने note कर लिया होगा देखो बीटा अब हम intensity of electric field के बारे में और जानेंगे intensity of electric field intensity of electric field के बारे में हम और जानेंगे बीटा क्या है intensity of electric field जड़ा आप लोग समझें भई हमारे पास में यहां एक charge रखा हुआ है plus q अब आप जानते हूँ कि यह charge अपने चारों तरफ बनाएगा electric field बनाओ बनाएगा या नहीं बनाएगा बिलकुल बनाएगा इस charge से r distance पर यहां एक testing charge रखा है q naught बेटा q naught का मतलब है testing charge testing charge माने यानि इसकी कोई उकात नहीं है इसकी अपनी कोई value नहीं है अपनी value बहुत छोटी है testing charge बहुत छोटा है इसकी value बहुत ही कम है समझारी बाद यह testing charge है हमारे पास में अब आप यह देखो यहां रखा है plus q यहां रखा है testing charge और इनके बीच का gap है r अब तुम्हें एक बात बताओ इजो plus q है इसके चारों तरफ electric field बनेगा या नहीं बनेगा बिल्कुल बनेगा आप कहोगे किसर बिल्कुल बनेगा charge की चारों तरफ electric field बनेगा और यह q naught कहीं न कहीं उस electric field में ही रखा है तो definitely होगा क्या यह plus capital q इस q naught के ओपर एक force apply करेगा हमने इस force को नाम दिया f यह जो plus capital q है इस q naught के ओपर एक force apply करेगा इस force को हमने नाम दिया f so हम लोग लिखते हैं बिटा according to Coulomb's law according to Coulomb's law force act force act by capital q on q naught ठीक है capital q ने q naught पर कितना force लगाया वो है हमारे पास में इतना one upon four pi epsilon naught एक charge है capital q एक charge है q naught और इनके बीच की distance है हमारे पास में r square बताईए है या नहीं यहाँ vector का sign हम लोग लगा देंगे और यहाँ दिखाने के लिए r के उपर cap हम लगा देंगे बहुत आसान है चाहे लगाओ भी ना उसे कोई फरक नहीं पड़ता ठीके नहीं यहाँ हमने r के उपर cap लगा दिया direction दिखाने के लिए चुकि यहाँ vector का sign लगाया इसलिए यहाँ r के उपर cap हमने लगा दिया तो बेटा अभी पढ़के आए हैं हम लोग हम क्या पढ़के आए हैं हम पढ़के आए हैं कि intensity of electric field जो electric field की intensity है वो कैसे निकाली जाती है intensity of electric field को हम निकालते कैसे हैं intensity of electric field electric field को हम calculate कैसे करेंगे electric field को capital E से हम denote करते थे और हम इसे लिखते थे LIM माने limit Q naught is tends to zero आप जानते हो इसका मतलब यह होता है कि Q naught की value बहुत छोटी है Q naught बहुत ही small है यहां हम रखते हैं force vector और divide करते हैं हम Q naught से यह हमारा formula था यह हमारा formula था इसकी जंगा हमें काम करते है Q naught बहुत छोटा है यह बात यह किसीज को दिखा रहा है यह सर्व इस बात को दिखा रहा है कि Q naught बहुत छोटा है अरे हमें तो पता है Q naught बहुत छोटा है हटाओ इसकी क्या ज़ूरत है जब हमें पता है Q naught बहुत छोटा है तो फिर formality की क्या ज़ूरत है कोई ज़ूरत नहीं है formality की हटा देते हैं इसे हमने लिख दिया force upon q0 ऐसा हमने लिख दिया कुलंब्स लॉ के according force हम निकाल चुके हैं यह रहा यहां से उठा कर यहां put करेंगे answer बनेगा 1 upon 4 pi epsilon 0 यहां आएगा capital Q यहां आएगा q0 यहां आएगा r square यहां आएगा r cap 1 upon 4 pi epsilon 0 capital Q q0 r square r cap और नीचे है बिटा हमारे पास में q0 q0 से q0 cancel out q0 से q0 हो गया हमारा cancel out अब हमारे पास में electric field की value बची electric field is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon r square और यहां आएगा है r cap यानि जो electric field होगा वो इतना होने वाला है बच्चो इस तरीके से हम electric field निकालेंगे देखो यार यह बात तो सिर्फ और सिर्फ copy में लिखने वाली है copy में लिखने वाली बात है अब चिंता मत करो बिलकुल भी मैं एक एक बात आप लोगों को बिलकुल अच्छे दरीके से clear कर दूँगा यह बात numerical solve करने वाली नहीं है या नहीं question solve करने वाली है यह दो सिर्फ copy में लिखने वाली बात है अब numerical solve करने वाली बात कौन सी है अब हम लोग देखेंगे कि कौन सी है numerical solve करने वाली बात पहले आप इसे अपनी copy में no down कर लीजे वीटा ठीक है जल्दी से करिए चलिए बचो उमीद है कि आपने copy में note कर लिया होगा और यहां तक आपको परेशानी नहीं होगी अब यह जितनी भी बाते मैंने आपको बताई है यह सारी की सारी बाते तो सिर्फ एक मातर formality थी अब समय आगया है उन बातों को जानने का जो हमारी काम की बाते है जेनके उपर हमें question solve करने है कैसे हम problem solve करेंगे सबसे पहली बात note point number 1 note point number 1 जो आप जानते हो मैं आपको बता चुका हूँ पहला point मेरे पास में यह है बिटा कि अगर मुझे कोई charge दे रखा है तो charge के जो चारो तरफ का surrounding का area हुगा इसे मैं नाम दूँगा electric field electric field ठीक है note point number 2 note point number 2 ध्यान से बिटा electric field की value निकालने का तरीका है e vector is equal to force vector और उसे divide करना पड़ेगा चार्ज से यह electric field की value निकालने का तरीका है e is equal to f upon q ठीक है सबसे पहले हम electric field के बारे में जानते है बिटा यह एक vector quantity है कैसी quantity है यह है एक vector quantity और इस vector quantity की जो si unit है si unit ध्यान से वो ऐसा unit है newton पर कुलंब newton पर कुलंब और जो दूसरी unit है वो है volt पर मीटर volt पर मीटर ध्यान रखेगा दो unit है बिटा इसकी एक है newton पर कुलंब एक है volt पर मीटर दूसरा क्या हो गया electric field की जो dimension होगी है हमारे पास में electric field की जो dimension होगी देखो आपने देखा electric field कैसे निकल रहा है electric field को निकालने का तरीका यह है कि force को उठा कर हमें charge से divide करना पड़ेगा तब जाकर कहीं हमारा electric field निकलेगा अब force की dimension क्या होती है भहिया force की dimension होती है यह mlt-2 charge की dimension क्या होती है charge की dimension होती है 80 तो यहां से हमारे पास में electric field की जो dimension निकलेगी बेटा दिहान से electric field की जो dimension हमारे पास में निकलेगी वो यह निकलेगी ML T-3 A-1 ठीक है यह electric field की dimension होगी अच्छा मैंने आपसे कहा कि electric field है एक vector quantity तो जो इसकी direction होने वाली है न बेटा electric field की जो direction होने वाली है वो positive charge से negative charge की तरफ होने वाली है धियान रखेगा this is the direction of electric field electric field की direction होगी positive charge से negative charge की तरफ positive charge से negative charge की तरफ अभी सिर्फ दो point होए है basic से charge के जो चारो तरफ का space है वो हो गया electric field बासमझ में आ रही है उसके बाद जो point charge के जितना ज़्यादा नजदीक होगा उस point पर electric field उतना ज़्यादा strong होगा माल लो की यहाँ electric field निकालना है यहाँ electric field निकालना है यहाँ electric field निकालना है माल लीजे की यहाँ electric field निकालना है तो यहाँ हमने एक testing charge रखा Q naught यह प्लस इस testing charge को करेगा repel F force के साथ अगर इस point पर आपको electric field निकालना है न तो ये इसे repel करेगा इस तरफ इस force को उठा कर इससे divide कर दो आपका electric field निकल जाएगा जैसे ही force को charge से divide करोगे इसकी वजा से यहां कितना electric field बनेगा ये आप लोगों का बिटा निकल जाएगा तो हमारे पास में electric field का एक basic formula ये हो गया ये electric field की dimension हो गई ये electric field की direction हो गई बहुत दो basic से point मैंने आपको बताए अभी आप सुनते रहें बिल्कुल धियान से जल्दी से note करिए फिर हम आगे बात करेंगे ठीक है बिटा चलिए तो अभी हम बात करते हैं आगे और देखते हैं कि condition क्या है जो next note point हमारे पास में आता है note point number 3 वो क्या है जड़ा देखिए एक charge है हमारे पास में plus q एक charge है already हमारे पास में जिसका नाम है plus q इस plus q की वज़ा से यहां से r distance पर यहां से r distance पर यह r distance से बिटा एक point आपको दे रखा है p बहुत शांदार बात है बिटा बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे main काम यही है हरे एक बच्चे को अब तक आपको कुछ समझ आया या नहीं आया लेकिन अब यह point आपको अच्छे तरीके से समझ में आना चाहिए एक charge रखा है आपके पास में plus q अब होगा क्या यह plus q अपने चारों तरफ बनाएगा electric field बनाएगा electric field जरूर p point पर भी electric field बनाएगा सबसे पहले आप यह समझें कि charge कैसा है positive जब positive charge की वज़ा से यहां direction निकालेंगे न बिटा तो direction हमेशा positive की वज़ा से ऐसे दूर जाती भी होती है positive की वज़ा से जब यहां हम direction निकालेंगे तो हमेशा direction होती है दूर जाती हुई यानि यहां electric field की direction होगी इस तरफ यह हमारी electric field की direction होगी इस तरफ इस point पर और electric field हमेशा depend करता है दो factor पर one upon four pi epsilon naught तो आना ही आना है यह तो constant हो गया अगर हमें इसकी वज़ा से यहां electric field निकालना है न विटा इसकी वज़ा से यहां कितना electric field बन रहा है तो electric field हमेशा depend करता है दो factor पर एक factor का नाम है charge और दूसरे factor का नाम है distance यानि किसकी वज़ा से मैं electric field निकाल रहा हूँ मैं इसकी वजा से electric field निकाल रहा हूँ और कहा निकाल रहा हूँ? यहाँ निकाल रहा हूँ तो electric field is depend on two factors number one, charge number two, यहाँ से लेकर यहाँ तक की distance तो electric field निकालने का formula हो गया 1 upon 4 pi epsilon 0 जिसकी value आप सभी लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं इसकी value है 9 into 10 की power 9 charge हो गया है q और यहाँ से लेकर यहाँ तक की distance हो जाएगी हमारे पास में r square यह हमारी electric field की value होगी इसकी वजा से यहाँ पर बिलकुल ऐसा ही एक और point आप लोग देखें मिटा note point number 4 देखो, माल लिया कि हमारे पास में एक negative charge है minus q हमारे पास में एक negative charge है minus q यहाँ से r distance पर इस point पर हमें electric field निकालना है तो सबसे पहली बात तो आप यह देखें charge कैसा है minus q भले ही minus हो भले ही plus हो कोई दिक्कत नहीं है charge क्या करता है charge अपने चारों तरफ बनाता है electric field अपने चारों तरफ electric field बनाएगा जब charge अपने चारों तरफ electric field बनाएगा तो उस electric field की कुछ value p को भी मिलेगी क्योंकि p भी उसके चारों तरफ में ही कही रखा है बात समझ में आ रही है तो p पर कितना electric field बनेगा पहले देखें direction positive की वज़ा से direction होती है बाहर की तरफ negative की वज़ा से direction होती है बेटा अंदर की तरफ ध्यान लखेंगे negative की वज़ा से direction होगी negative की तरफ और positive की वज़ा से direction होगी बाहर की तरफ electric field की जो value हमारे सामने बनेगी वो ये बनेगी 1 upon 4 pi epsilon 0 charge कितना है minus q minus आपको नहीं लेना है क्योंकि electric field vector quantity है और यहां से लेकर यहां तक की distance है आपके पास में r square तो बेटा इतना electric field बनेगा हमारे पास में यहां पर si unit आप पहले से जानते है si unit है newton per column और volt per meter दोनों में से कोई भी आप use कर सकते है इसकी बज़ा से यहां पर इतना electric field بنेगा बाहर की तरफ और इसकी बज़ा से यहां पर इतना electric field बनेगा अंदर की तरफ याργि इलेक्टिक field बनाने के लिए दो charge की जरूत नहीं है electric field एक ही charge की बज़ा से बनेगा वो तो concept के अंदर सिर्फ आपको समझाने के लिए हम टेस्टिंग चार्ज रख रहेते हैं वहाँ पर बाकी यह है कि जब electric field की value आप निकालोगे तो आपको दो charges की जरुद बिलकुल नहीं पड़ेगी electric field एक ही charge से निकल जाएगा और उसे निकालने का तरीका है देखो बचो अब मैं आपको example बताना स्टार्ट कर रहा हूँ सबसे पहले example के हम बात करते हैं example number one है हमारे पास में ये example number one हमारे पास में ये है हमें एक charge दिया गया है plus q और plus q क्या हमें एक charge दिया गया है two micro कुलंब ओके यहां से 10 cm पर इस point पर हमें electric field निकालना है कितना होगा इसकी वजा से यहां कितना electric field बन रहा है हमें ये बताना होगा बैब मैं तो ये कहूंगा कि charge रखा है two micro कुलंब तो ये two micro कुलंब अपने चारो तरफ electric field जरूर बनाएगा ये जो two micro कुलंब है ये अपने चारो तरफ electric field जरूर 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 electric field अपने चारो तरफ बनाएगा और p point पर भी कुछ न कुछ electric field जरूर बनाएगा सबसे पहले आप ये देखे कि charge है कैसा positive इस positive की वजा से यहां पर direction होगी बाहर की तरफ इस positive की वजा से direction होगी ऐसे electric field का जो formula है हमारे पास में वो है ये 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon r square अब आप देखें बिटा 1 upon 4 pi epsilon 0 आपको दिख रहा है इसकी value होगी 9 into 10 की power 9 आप जानते हो charge इसकी वजा से निकाल रहे है चार्ज कितना है 2 µाइक्रो कुलम 2 into 10 की power minus के 6 बात समझ में आ रही है और यहां से लेकर यहां तक की जो distance आपको दे रखी है यह 10 cm सेंटीमीटर को आप जानते हैं मीटर में बदलेंगे 10 की power minus 2 लगा कर और यह हो गया whole square formula कुलम्स लॉज ऐसा है बस यहां q1 q2 नहीं है एक ही charge है यहां पर अब आप इसे solve करेंगे जब आप इसे solve करेंगे तो 9 into 2 18 10 की power plus 9 और minus 6 यानी 3 10 square करोगे 100 और यह आएगा 10 की power minus 4 and the correct answer is 1.8 into 10 की power 6 1.8 into 10 की power 6 newton पर कुलम्स लो विटा इसकी वजा से यहां जो electric field बनेगा उसकी value तो होगी इतनी और direction ऐसे होगी बाहर की तरफ इसकी वजा से यहां जो electric field बनेगा उसकी direction तो होगी बाहर की तरफ और value होगी इतनी इस तरीके से हम question मनाएंगे उमीद है कि आप लोगों को बात समझ में आई होगी कोई दिक्कत नहीं होगी ऐसे आप लोगों को problem solve करनी है ठीक है जल्दी से no down करिए फिर हम लोग आगे बात करते हैं और तो बेटा next example की तरफ हम लोग बढ़ते हैं example number 2 देखे example number 2 में एक charge हमें दिया गया है plus q यहां से r distance पर एक point हमें यहां दिया गया है p और यहां से r distance पर एक point हमें यहां दिया गया है minus q दो charge हमें दिया गया है विटा एक है plus q एक है minus q p point पर कितना electric field होगा हमें यह बताना है अरे हम यह कहेंगे भाई कि इसकी वज़ा से भी यहां कोई न कोई electric field जरूर बनेगा और इसकी वज़ा से भी कोई न कोई electric field यहां जरूर बनेगा चलिए सबसे पहले इसकी वज़ा से यहां कितना electric field बनेगा यह देख लेते हैं यह charge कैसा है positive जब इस positive की वज़ा से यहां electric field हम बनाएंगे तो direction होगी बाहर की तरफ और हमने इसे नाम दे दिया e बासमझ मारी है और जब इस minus की वज़ा से यहां electric field निकालेंगे तो direction होगी इस सरफ और हमने इसे भी नाम दे दिया e अब सवाल रुखता है कि दोनों को हमने e क्यूं कहा क्योंकि बेटा electric field depend जैसे force कहां पर depend कर रहा था force depend कर रहा था दोनों charges पर और उनके बीच के gap पर यहां electric field depend करता है charge पर और charge से लेकर point के बीच के gap पर चार्ज से लेकर point के बीच का जो gap रहता है उसके उपर हमारा electric field depend करता है तो electric field depend करेगा एक तो charge पर और एक यहां से लेकर यहां तक के distance पर चार्ज पर और यहां से लेकर यहां तक के distance पर यहां भी charge Q है यहां भी charge Q है बले ही plus minus का हो plus minus से तो हम सिर्फ direction दिखाएंगे यह distance भी R है और यह distance भी R है उमीद करते हैं कि बाद समझा रही होगी यह angle आपको दे दिया है 90 degree अब मुझे आप एक बात बताएए E की value होगी कितनी E है क्या E है किसी भी एक की वजा से electric field E की value रहेगी 1 upon 4 pi epsilon naught Q upon R square यह हमारी E की value रहेगी बिटा 1 upon 4 pi epsilon naught Q upon R square इधर भी कितना है E 90 degree resultant जाएगा बीच में resultant हो जाएगा under root 2 times of E याद करिए जब दो same vector के बीच में देखो यह भी E है और यह भी E है और दोनों के बीच बन रहा है 90 degree का angle तो मैं आपको बता चुका हूँ जब दो same vector के बीच में 90 degree का angle बनता है तो resultant बीच में जाता है और वो under root 2E कहलाता है so resultant electric field at point P is under root 2E और under root 2 और E को हम लिखेंगे 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon R square लोग हिया P point पर resultant electric field हमारा इतना रहने वाला है तो बचो आज की class में हमारा topic हो गया electric field क्या होता है electric field? charge के चारों तरफ का space जहां तक वो force apply कर सकता है वो electric field है intensity of electric field E से denote करते है और formula होर value है 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon R square positive की वज़ा से direction बाहर की तरफ और negative की वज़ा से अंदर की तरफ अभी तो सिर्फ electric field का basic introduction हुआ है बिटा electric field में अभी बहुत आगे हम लोगों को जाना है बहुत काम हम लोगों को करना है आप लोग अच्छे दरीगे से धियान रखें ठीके चलिए अब दुबारा से हम कुलम्स law पर lot करा जाते हैं जैसा कि कल की क्लास में आपको बताया दा कि हम क्या करेंगे आपको टॉपिक पढ़ाएंगे और टॉपिक पढ़ाने के साथ साथ प्रीवेस टॉपिक के कुछ अच्छे questions हम आपको solve कराएंगे जिसे कि आपका concept अच्छे दरीगे से clear होता रहे बिटा तो आईए कुलम्स law की practice हम अपनी करते हैं पहले आप इसे note कर दीजेगा उसके बाद हम कुलम्स law की अपनी practice करना start करते हैं और कौन से questions है आज हमारे पास में कुलम्स law की है ठीक है बेटा कुलम्स law की जो problem number one है हमारे पास में आज वो ये है जिना समझेगा आप लोग एक triangle हमें दिया गया है यहां चार्ज दिया है plus capital Q यहां भी है plus capital Q यहां भी है plus capital Q और यहां हमें दिया है small Q ठीक है यह दिया है हमें है और हमें कहा है कि four equilibrium of whole system four equilibrium of whole system find small Q अगर पूरा system equilibrium में है तो आपको small Q निकालना है कितना होगा यह है बिटा हमारे पास में problem अगर पूरा system equilibrium में है तो हमें यह बताना है कि small Q कितना रहने वाला है आईए देखते हैं कि कैसे बताएंगे small Q सबसे पहले तो आप इस word का मतलब जाने है equilibrium of whole system equilibrium of whole system का मतलब यह है यहां काम करने वाला total force भी 0 है यहां काम करने वाला total force भी 0 है जितने भी charge triangle में, rectangle में या square में जैसे भी shape आपको दी जाती जितने भी charge वहां रखे हैं अगर यह word आपके सामने questions के अंदर आ गया equilibrium of whole system तो इसका मतलब यह है कि जितने भी charges आपको दिये गए है हर एक पर काम करने वाला जो total force होगा आपका वो 0 के 1 पल होगा अब आप एक काम करिए बिटा आप इन सभी charges में से कोई भी एक charge उठा लीजिए कोई भी एक charge हमने यह वाला charge उठा लिया तीनो कॉर्णर में से कोई भी एक charge उठा लीजिए हमने यह वाला charge उठा लिया और हमारी जो chronology रहने वाली है हमारी जो tactics रहने वाली है वो यह रहने वाली है कि तीनो कॉर्णर में से किसी भी एक charge को उठाएंगे वहाँ total force निकालेंगे और उसे 0 के बराबर रखेंगे हमने यह वाला charge उठा लिया बिटा अब देखो क्या होगा यह plus capital Q इस plus capital Q को ripple करेगा इस तरफ और मैंने इस force को नाम दे दिया F क्योंकि charge Q, charge Q और distance हमें दे रखी है R equilateral triangle है तो यह angle हो गया 60 degree यह भी 60 degree और यह भी 60 degree है ठीके? हमने एक corner उठा लिया बेटा यह वाला corner और इस corner पर एक force काम कर रहा है F उमीदे की समझ रहे होंगे बच्चे क्योंकि मैं पढ़ा चुका हूँ आप लोगों को यह plus Q, इस plus Q को ripple करेगा इस सरफ और इधर भी force काम करेगा F दोनों को same same Q कहा? क्योंकि यहां भी Q, यहां भी Q और यह distance भी R अच्छा अब small Q यहां एक force लगाएगा इसने इसके उपर force लगा दिया इसने इसके उपर force लगा दिया अभी यह बच रहा है अब यह small Q यह distance हो गई X हमारे पास में यह R नहीं होगी यह distance होगी X यह small Q यहां force लगाएगा और इसे हम कहेंगे F dash इसे हमने नाम दिया F dash अब आप एक बात देखें बिटा यह पूरा angle आपको पता है कि 60 degree है अगर यह पूरा 60 degree है तो यह भी पूरा 60 degree होगा यह F, यह F F और F के बीच में 60 degree बन रहा है तो resultant जाएगा बीच में और resultant कहलाएगा under root 3 F यानि इन दोनों का resultant निकाल दिया हमने इसका और इसका resultant होगे under root 3 F क्योंकि इन दोनों के बीच में 60 degree का angle बन रहा था मैं already पढ़ा चुका हूँ इसलिए मैं बहुत ज़्यादा deep नहीं जाओंगा क्योंकि मैंने सारी बाते बता रखी है ये questions ही उन्हीं बच्चों के लिए हैं जो अच्छे से काम करना चाहते है बता दिया है मैंने concept आप लोगों को already हूँ तो यहाँ बेटा अब आप देखो resultant force कितना काम कर रहा है यहाँ resultant force दो काम कर रहे है एक under root 3F काम कर रहा है और एक F' काम कर रहा है under root 3F कहां से आया इन दोनों का resultant हो गया under root 3F F' कहां से आया इसकी वज़ा से यहाँ जो काम कर रहा है F' है दोनों की direction सेम है सो हम कहेंगे total force हो गया under root 3F plus F' और आप जानते हो equilibrium के लिए total force को रखना है 0 के बराबर आप जानते हो वही equilibrium पहली उसने question में कह रखाए कि equilibrium में है पूरा system और equilibrium में हम क्या करते है total force निकाल कर 0 के equal रखते है so under root 3 F को हम लिख सकते है 1 upon 4 pi epsilon naught Q into Q R square Q square R square force निकाल रहा हो बेटा electric field नहीं निकाल रहा हो confuse मत हो जाना force निकाल रहा हो plus F dash कितना होगा F dash है इसके और इसके बीच में काम करने वाला force so 1 upon 4 pi epsilon naught capital Q small q upon x square is equal to 0 equal to से उधर ले जाओ एक को under root 3 1 upon 4 pi epsilon naught Q square upon R square minus 1 upon 4 pi epsilon naught capital Q small q upon x square इससे ये cancel out square से capital Q cancel out small q की value निकल गई हमारे पास में under root 3 capital Q upon R square x square की multiply इससरफ और यहां आजाएगा minus ये हमारी small q की value निकल गई बेटा अभी भी answer पूरा नहीं निकला है अभी x की value भी निकालनी है x कितना आएगा ये small q निकल गया मेरे पास में अब x कितना आएगा जरा ये देखते है x कैसे निकलेगा देखें ये पूरी distance है मेरे पास में R मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो angle रहेगा ये ये angle रहेगा 30 degree यहाँ से एक perpendicular हमने draw कर दिया ये हो गई R by 2 ये है मेरे पास में x ये हो गई R by 2 और ये angle है 90 degree का ठीक है तो इस triangle में आप देखो मैं क्या लिख सकता हूँ मैं लिख सकता हूँ बिटा ध्यान से cos 30 is equal to base upon hypotenious base हो गया R by 2 hypotenious हो गई x cos 30 under root 3 by 2 cancel out x की value निकल गई R by root 3 बस आपको एक काम करना है बिटा ये जो x आ रहा है न यहाँ पर इस x की जगा आपको लिख देना है R upon under root 3 R upon under root 3 x की जगा लिख देंगे R upon under root 3 solve परेंगे small q निकल जाएगा इस तरीके से हम problem बनाएगे पूरा system equilibrium में था यानि हर एक corner के ऊपर काम करने वाला force 0 था हमने तीनो corner में से कोई भी एक corner पकड़ लिया उस पर total force निकाला और उसे 0 के बराबर रख दिया ये f की value, f dash की value ये 0 के बराबर रखा solve के ये answer निकल गया x कैसे निकाला? यहाँ इस triangle बनाकर, ये triangle बनाकर dignometry लगाकर हमने x निकाल दिया x को वहाँ रखेंगे, क्यों निकल जाएगा? ऐसे हम question करेंगे बेटा और पूरे system के equilibrium का सवाल ऐसे आप लोगों को करना है ये सवाल कई बार जब AIEEE का exam होता था या advance का exam होता था उस समय ये सवाल कई बार पूछा गया है इसी लिए मैंने शुरुवात ही इसी question से की है मतलब यहाँ भी हम level रखेंगे यहाँ भी मैंने basic level से ही बात start की है ये सारे question सिर्फ उन्हीं बच्चों के लिए है जो थोड़ा सा neat और mains level से उपर उठकर पढ़ना चाहते है ठीक है? उन सभी के लिए ये problems है इसमें भी धीरे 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 level rise करेंगे बिटा हम लोग ठीक है? जल्दी से no down करिए next question की दरब हम लोग बढ़ते हैं ओके student अब देखें बिटा next question हमारे पास में बिल्कुल ऐसा ही है ये सवाल तो बस ये मत पूछे कि कितनी बार advance में पूछा जा चुका है plus capital Q plus capital Q plus capital Q plus capital Q यहाँ एक charge रखा है small Q ये distance से आर ठीक है? problem बिल्कुल वैसी ही है question बिल्कुल वैसा ही है जैसा अभी हम लोगों ने किया problem ये है find find small Q for equilibrium of whole system find small Q for equilibrium of whole system अब whole system का मतलब क्या है? ये तो चार corner है ना बिटा आपके पास में इन चारो corner में से कोई भी एक corner आपको पकड़ लेना है कोई भी एक corner और उस corner पर आपको निकालना है total force और उस total force को रख देना है zero के बराबर problem solve हो जाएगे हमने चारो corner में से मालो ये वाला corner हम लोगों ने पकड़ लिया बिटा अब आप देखो ये plus q इस plus q को repel करेगा इस तरफ और ये plus q इस plus q को repel करेगा इस तरफ उसके बाद ये plus q ये वाला plus q इस वाले plus q को repel करेगा इस तरफ capital F तीन काम कर रहे हैं इसके बाद ये वाला ये plus q इस plus q को repel करेगा इस तरफ F dash देखो पेटा कितने force काम कर रहे है इसे मैंने नाम दे दिया F double dash देखो ये दोनों force हमने same Q कहा ये दोनों force हमने same Q कहा क्योंकि ये भी capital Q ये भी capital Q और इनके बीच के distance R ये भी capital Q ये भी capital Q इनके बीच के distance R ये दोनों force हो गए same यह F'dash क्या है इस प्लस Q की वज़ा से इस प्लस Q पर जो force काम कर रहा है यह हो गया F'dash और इसकी वज़ा से यहां जो force काम कर रहा है यह हो गया F'dash अब इन चारों का resultant निकालो इन चारों का resultant कैसे निकलेगा देखो यह पूरा angle है बिटा आपके पास में 90 degree है दिख रहा है आपको यह पूरा angle आपके पास में 90 degree का है F और F एक दूसरे से 90 degree का angle बना रहे है अगर दो force एक दूसरे से 90 degree का angle बनाएंगे और दोनों force same होंगे तो मैं बता चुका हूँ आप लोगों को अगर दो force एक दूसरे से 90 degree का angle बनाते हैं और दोनों same होते हैं उनका resultant होगा under root 2F इसका और इसका resultant होगा under root 2F यानि अब इस corner पर 3 force काम कर रहे हैं पहले काम कर रहे हैं थे 4 हमने 2 को 1 बना दिया अब काम कर रहे हैं तीन और तीनों की direction है same direction same होने की वज़ा से तीनों को जोड़ दो और चूंकि पूरा system equilibrium में है तो जोड़ कर 0 के बराबर रख दो ऐसे करेंगे मिटाम problem solve चूंकि पूरा system equilibrium में है तो तीनों को जोड़ दो और जोड़ कर तीनों का sum 0 के बराबर रख दो चलिए देखते हैं की कैसे करेंगे सुनिए धियान से under road 2 F को हम क्या लिखेंगे F, F क्या है F है इन दोनों के बीच में काम करने वाला force या इन दोनों के बीच में काम करने वाला force F को हम लिख देंगे 1 upon 4pi epsilon 0 Q square upon R square plus F dash क्या है F dash F dash है इसके और इसके बीच में काम करने वाला force ये capital Q और ये capital Q के बीच में काम करने वाला force तो F dash को हम लिखेंगे 1 upon 4pi epsilon 0 Q into Q upon देखो पेटा ये पूरी distance कितनी हो जाएगी यहां से यहां तक की ये R, ये R, ये 90 degree तो ये पूरी distance हो गई Pythagoras theorem से under root 2R तो यहां आ जाएगा under root 2R का whole square plus F double dash क्या है F double dash F double dash है इसके जो आपको दिख रहा है ये वाला इसके और इसके बीच में काम करने वाला force अगर ये पूरी distance यहां से या तक की इतनी है तो 2 से divide करेंगे न तो यहां से यहां तक की distance निकल जाएगी R by root 2 इन दोनों के बीच में जो force काम कर रहा है वो है F double dash F double dash को हम लिखेंगे वरापॉन 4 pi epsilon naught capital Q, small q R by root 2 का whole square और इन सब का sum हो गया 0 के बराबर लो बेटा पहले 4 force काम कर रहे थे 2 का resultant यह निकाल दिया अब 3 काम कर रहे है तीनों की direction सेम है तो तीनों को जोड़कर 0 के बराबर रख दिया 0 के बराबर क्यों रखा क्योंकि पूरा system है equilibrium में फिर हमने F की value निकाल दी इन दोनों के और इन दोनों के बीच में F काम कर रहा है कोई भी एक ले लो F निकल गया इसके और इसके बीच में F' काम कर रहा है ये लिख दिया इसके और इसके बीच में F' काम कर रहा है ये लिख दिया तीनों से common क्या आएगा तीनों से common आएगा capital Q upon 4 pi epsilon naught तीनों से common आ गया और एक R square common आएगा अतीनों से R square यहां बचा under root 2 q यहां बचा हमारे पास में q upon under root 2 क करेंडे 2 यहां बचा हमारे पास में small q under root 2 का square करेंडे टू और यह हो गया जीरो के बराबर common ने लिए हमने इसे पहुँचा देंगे 0 में तो यह हो गया under root 2q plus q by 2 plus 2q 0 ठीक है बस solve कर लीजिए answer निकल जाएगा 2q is equal to minus q आजाएगा common 1 by 2 plus root 2 यह 2 इसके upon में ले जाओ q is equal to minus q by 2 1 by 2 plus root 2 लीजिए साहब small q की value इतनी आ गई अगर पूरा system equilibrium में है तो बच्चों बड़ा अच्छा कोशन है अब समय है उन बच्चों के concepts क्यों और strong करने का जो बच्चे और deep जाना चाहते है मैं neat mains level पर board level पर अल्रेड़ी पढ़ा चुका हूँ जैसा कि आप लोग जानते हैं ये सब questions वो है जो और थोड़ा सा detail में बच्चे जाना चाहते हैं अभी तो बहुत सारे questions मैं आपको इसके उपर कराऊंगा आप धीरे धीरे सभी questions को करते रहें अच्छे दरीगे से note करते रहें और समझते रहें ठीक है आज हमने topic स्टार्ट किया है electric field और मैं उम्मीद करता हूँ कि electric field आप सभी लोगों को समझ आया होगा जो भी परिशानी हो electric field में सीधा मुझसे आप doubt अपना clear करें और बेटा अपना homework आप लोग हमारे पास में जरूर बेजें देखो अगर आप लोग लापरवाही करोगे न मलब 12th class है आप लोगों की लापरवाही करने की कोई गुंजाईश नहीं है October तक vaccination का काम complete हो जाएगा अगर आप इस उमीद में बैठे हैं कि नेक्स्ट येर आपको भी relaxation मिल जाएगा और आपके exam भी late हो जाएगे ऐसा बिल्कुल होने वाला नहीं है आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा और अपने exam भी देने पड़ेगे October तक vaccination फिनिश हो जाएगा जब vaccination फिनिश हो जाएगा तो आपके exam में खतम हो जाएगी समझारी बात आप लोगों को तो बेटा अच्छे तरीके से पढ़ो यार सही तरीके से अपना class work करो homework करो proper तरीके से हमारे पास में भेजो जिससे कि हम भी आप लोगों की सही monitoring कर पाएए ठीक है चलिए मिलते हैं आप लोगों से next class में